हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel target with S K Rajput में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं भारत में वन्य जीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान। इसमें हम लोग देखेंगे कि भारत में वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है, कहाँ पर स्थित है, और राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थित है, किस जिले में स्थित है, और इसमें कौन-कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं मुख्यतः। तो चलिए हम लोग बात करते हैं, सीधे चलते हैं। पहले देखते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य। तुम्हारा सबसे पहला वन्य जीव अभ्यारण्य काबुल लामजाओ, सॉरी कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ये मणिपुर राज्य में स्थित है और इसमें प्रमुख जंतु हिरण, जंगली बकरी और विभिन्न जलपक्षी पाए जाते हैं। ये एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जो कि मणिपुर में स्थित है। अक्सर कर एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। क्वेश्चन पूछा जाता है एकमात्र तैरता हुआ उद्यान कौन सा है, तो यही है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ये मणिपुर में स्थित है। आगे आता है नोंगखाइलम अभ्यारण्य। नोंगखाइलम अभ्यारण्य ये है मेघालय में स्थित है। इसमें विभिन्न जंतु पाए जाते हैं, हाथी, चीता, बाघ, हिरण, सांबर और भालू, ये मुख्यतः जंतु पाए जाते हैं। अगला आता है हमारा महा-, भगवान महावीर उद्यान, जो कि ये गोवा में पड़ता है और इसमें जीव जंतु पाए जाते हैं हिरण, चूहा, शाही और सांभर, ये मुख्यतः पाए जाते हैं। आगे आता है अपना सुंदरबन राज महावीर सॉरी सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान, जो कि पश्चिम बंगाल में पड़ता है। बाघ, चीता, हिरण, मगरमच्छ, इस उद्यान में मुख्यतः ये जीव जंतु पाए जाते हैं, बाघ, चीता, हिरण और मगरमच्छ। ये एक रॉयल बंगाल टाइगर्स का एक बहुत बड़ा संरक्षित क्षेत्र है और यह क्षेत्र मैंग्रोव वनों से घिरा हुआ है। यहाँ पर ये गंगा नदी के सुंदरबन डेल्टा जो है वो इस क्षेत्र में पाया जाता है। अगला आता है हमारा रोहिला राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ पड़ता है? ये हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। यहाँ पे कस्तूरी हिरण जो है मुख्यतः पाया जाता है। यहाँ की पहचान ये कस्तूरी हिरण। और इसमें अन्य जंतु पाए जाते हैं, भूरा भालू, पहाड़ी मुर्गा और पहाड़ी तेंदुआ, ये मुख्यतः यहाँ पर पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है हमारा सुल्तानपुर जी झील अभ्यारण्य। ये हरियाणा में है, हरियाणा के गुरुग्राम जिले में।
गुरुग्राम जिले में हुए। इसमें विभिन्न पक्षी पाए जाते हैं। यहाँ की प्रमुख विशेषता है विभिन्न पक्षियों की। इसके बाद में आता है अपना पखुई वन्य जीव अभ्यारण्य, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इसमें विशेषता मुख्य जंतु पाए जाते हैं हाथी, अजगर, हिरण और सांभर। इसके बाद में आता है हमारा नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, जो कि कर्नाटक में स्थित है। इसके प्रमुख जंतु हैं चीता, हाथी, तेंदुआ, सांभर, भालू, चकोर और तीतर। विभिन्न जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है और इसमें विभिन्न बांधवगढ़ कुल मिला के ये बाघ और तेंदुओं का क्षेत्र है। इसमें बाघ बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं और इसके अलावा और जंतु पाए जाते हैं सांभर, भालू एवं चकोर। इसके बाद में आता है किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है और यहाँ की विशेषता है काला हिरण। प्रमुखतया इस उद्यान में काला हिरण पाया जाता है और जंगली याक और तिब्बती गधा। इसके बाद में आता है अपना डॉचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, जो कि ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसमें तेंदुआ, काला भालू, लाल भालू और हिरण पाया जाता है। इस राष्ट्रीय उद्यान की मुख्य विशेषता है यहाँ पर काला हिरण पाया जाता है। कौन सा? काला हिरण यहाँ पर पाया जाता है। कश्मीरी महामृग, जिसको कहते हैं कश्मीरी महामृग, ये पाया जाता है। इसके बाद में आता है अपना पंचमढ़ी अभ्यारण्य। पंचमढ़ी अभ्यारण्य ये कहाँ पे? ये मध्य प्रदेश में स्थित है। इसमें प्रमुख जीव जंतु पाए जाते हैं बाघ, तेंदुआ, सांभर, नीलगाय, चीतल, हिरण, भालू और जंगली भैंसा ये पाए जाते हैं। इसके बाद में अपना आता है अगला कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ये भी मध्य प्रदेश में है। यहाँ पे बाघ, चीतल, तेंदुआ, सांभर और बारहसिंगा पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य, सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य पाए जाने वाला राज्य है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। और इसके बाद में आता है हमारा राष्ट्रीय उद्यान। सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान वाला प्रदेश है अपना मध्य प्रदेश, जिसमें ग्यारह राष्ट्रीय उद्यान हैं। इसे टाइगर स्टेट के नाम से भी जानते हैं, टाइगर स्टेट के नाम से भी हम लोग जानते हैं इसको। इसके बाद में आता है पराम्बिकुलम अभ्यारण्य, ये केरल में स्थित है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले जंतु हैं चीता, हाथी, तेंदुआ, सांभर, हिरण, नीलगाय और जंगली सुअर।
अगला आता है पेरियार अभ्यारण्य, ये केरल में पाया जाता है। ये पेरियार नदी के किनारे स्थित है। चीता, हाथी, तेंदुआ, सांबर, हिरण, भालू, नीलगाय और जंगली सुअर आदि जीव जंतु मुख्यतः पाए जाते हैं। इसके बाद आता है डाम्फा अभ्यारण्य। डाम्फा अभ्यारण्य ये पड़ता है अपना मिजोरम में। इसमें कोबरा, चीता, बिल्ली और फीजेंट मुख्यतः जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना मृदुमलाई अभ्यारण्य। मृदुमलाई अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में स्थित है। यहाँ पर हाथी, चीता, तेंदुआ, सांबर, हिरण और जंगली कुत्ते आदि मुख्यतः पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अगला इंदिरा गांधी अभ्यारण्य, ये भी तमिलनाडु में है। यहाँ हाथी, बाघ, चीतल, तेंदुआ, सांबर, रीछ, जंगली कुत्ता और लंगूर आदि जीव जंतु पाए जाते हैं। अगला आता है अपना बेदांगतल रिबेतांगल अभ्यारण्य, ये आता है अपना तमिलनाडु में, ये भी पड़ता है। इसमें जलीय पक्षी पाए जाते हैं। आगे आता है सिमलीपाल अभ्यारण्य, ये उड़ीसा में है। हाथी, बाघ, चीता, तेंदुआ, सांबर, हिरण, मगरमच्छ और जलीय पक्षी मुख्य रूप से यहाँ पर पाए जाते हैं। अगला है अपना चिकला अभ्यारण्य। चिकला अभ्यारण्य ये उड़ीसा में पाया जाता है। इसमें क्रेन, जलकौवा, पेल्विन एवं प्रवासी पक्षी मुख्यतः पाए जाते हैं। इसके बाद अपना आता है अबोहर अभ्यारण्य, ये पंजाब में पाया जाता है। यहाँ पे जंगली सुअर, हिरण, नीलगाय, काला हंस और कबूतर आदि मुख्यतः ये पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान। बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान ये महाराष्ट्र में पड़ता है। यहाँ पे लंगूर, हिरण, सांबर, तेंदुआ, जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है तंसा अभ्यारण्य। तंसा अभ्यारण्य ये भी महाराष्ट्र में है। यहाँ पे तेंदुआ, सांबर, चौसिंगा, जंगली सुअर, चीतल पक्षी आदि अनेक जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना पेंच राष्ट्रीय उद्यान। पेंच राष्ट्रीय उद्यान ये मध्य प्रदेश में है। यहाँ पर मुख्यतः क्या पाया जाता है? यहाँ पे चीता, नीलगाय, सांबर, भालू, जंगली सुअर पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, ये राजस्थान में है। यहाँ पे चीता, नीलगाय, सांबर, भालू, नीलगाय आदि जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना रणथंभौर अभ्यारण्य, ये भी राजस्थान में है। यहाँ पे चीता, बाघ, शेर, तेंदुआ, लकड़बग्घा, भालू और नीलगाय, सांबर आदि जीव जंतु मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना घाना, घाना पक्षी विहार। घाना पक्षी विहार ये भी राजस्थान में है। सांबर, काला हिरण, जंगली सुअर, मुर्गा, घड़ियाल, साइबेरियन क्रेन आदि प्रमुख जीव जंतु यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना एक काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि असम में स्थित है। यहाँ पर एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है। एक सींग वाला गैंडे के लिए ये प्रसिद्ध है। यहाँ पे चीता पाया जाता है, एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है, हुंगली सुअर और भैंसा आदि पाए जाते हैं। क्वेश्चन आता है कि एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है वो कहाँ, किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? वो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि असम में स्थित है।
इसके बाद में आता है अपना मानस राष्ट्रीय उद्यान। मानस राष्ट्रीय उद्यान ये भी असम में है। यहाँ पे हाथी, चीता, भालू, एक सींग वाला गैंडा, लंगूर, हिरण आदि पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना काबला वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि आंध्र प्रदेश में है। यहाँ पे चीता, तेंदुआ, सांभर, भालू, जंगली सुअर, चीतल आदि जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना पाखल वन्य जीव अभ्यारण्य। पाखल जीव वन्य अभ्यारण्य ये कहाँ पे है? ये आंध्र प्रदेश में पड़ता है। इसमें चीता, तेंदुआ, सांभर, भालू, जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना तुंगभद्रा अभ्यारण्य। ये तुंगभद्रा ये कर्नाटक में है। ये तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पे तेंदुआ, चीतल, काला हिरण, चौसिंगा और पक्षी पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना सोमेश्वर अभ्यारण्य। सोमेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य ये कर्नाटक में है। यहाँ पे भी चीता, जंगली कुत्ता, हिरण, तेंदुआ, सांभर आदि पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है भद्रा अभ्यारण्य। भद्रा अभ्यारण्य ये भी कर्नाटक में स्थित है। यहाँ पे भालू, हाथी, सांभर, तेंदुआ, हिरण आदि जीव जंतु पाए जाते हैं। आता है इसके बाद में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पे है? हमारा कर्नाटक में स्थित है। यहाँ पे प्रमुख जंतु पाए जाते हैं हाथी, चीता, तेंदुआ, हिरण, चीतल, सांभर आदि जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है चंद्रप्रभा अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ पे पाए जाते हैं चीता, भालू, नीलगाय, तेंदुआ, सांभर। इसके बाद में आता है अपना दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के लखीमपुर जिले में स्थित है। यहाँ पे हाथी, बाघ, चीता, हिरण, नीलगाय, तेंदुआ आदि पाए जाते हैं। फिर आता है अपना जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान।
भैया भैया।
ये जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जो कि उत्तराखंड में। पहले इसका नाम था Hailey national park. Hailey national park ये 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। और यहाँ पर प्रमुख जीव जंतु पाए जाते हैं हाथी, बाघ, चीता, हिरण, भालू, नीलगाय, सांभर और जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। और ये जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। क्वेश्चन आता है कि रामगंगा नदी किस राष्ट्रीय उद्यान के बीच से बहती है? तो ये यही है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, इसके बीच से रामगंगा नदी बहती है। इसके बाद में आता है अपना नल सरोवर अभ्यारण्य। नल सरोवर अभ्यारण्य ये गुजरात में है और यहाँ पर जल पक्षी पाए जाते हैं, जलीय पक्षी पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना गिर राष्ट्रीय उद्यान, ये गुजरात में है। यहाँ पर क्या पाया जाता है? यहाँ पे बब्बर शेर, शेर, सांभर, तेंदुआ, जंगली शेर, यहाँ पर एशियाई शेर पाए जाते हैं। ये किस लिए प्रसिद्ध है? ये एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है गिर राष्ट्रीय उद्यान। इसके बाद में आता है अपना कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य। कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य ये बिहार में स्थित है। यहाँ पे बाघ, नीलगाय, घड़ियाल, सांभर और जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। इसके बाद में आता है अपना हजारीबाग वन्य जीव अभ्यारण्य, हजारीबाग वन्य जीव अभ्यारण्य ये झारखंड में स्थित है। यहाँ पे चीता, भालू, तेंदुआ, चीतल, सांबर और जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। अगला आता है हमारा दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी झारखंड में है। यहाँ पे हाथी, हिरण, तेंदुआ, भालू, जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। फिर आता है हमारा पलामू वन्य जीव अभ्यारण्य। पलामू अभ्यारण्य आता है, ये झारखंड में, ये भी झारखंड में पड़ता है। यहाँ पे हाथी, हिरण, तेंदुआ, सांबर और जंगली सुअर आदि पाए जाते हैं। अब देख लेते हैं परीक्षा में अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, तो उन क्वेश्चनों को देखेंगे जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा भारत का, सॉरी, पहला क्वेश्चन है भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान अभी जैसा कि अभी हम लोग पढ़ चुके हैं, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1935 ईस्वी में हुई थी। और ये इसका पहले नाम क्या था? Hailey national park, Hailey national park, जो कि बदल कर क्या हो गया, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। और ये एक ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसके बीच से रामगंगा नदी बहती है, रामगंगा नदी बहती है। इसके बाद में अगला है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है भारत में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? जैसे कि अभी हम लोग पढ़ चुके हैं भारत में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है, तो ये मध्य प्रदेश में है, जिसे टाइगर स्टेट के नाम से भी जाने जाते हैं। इसमें कितने नेशनल पार्क हैं? तो इसमें राष्ट्रीय उद्यान है ग्यारह, और ये टाइगर स्टेट के नाम से इसे भी जानते हैं। इसके बाद में आता है अपना अगला क्वेश्चन है भारत में सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य है। तो भारत में सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य अभी बताया था कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। इसमें कितनी जनसंख्या कितनी है? इसमें लगभग है 94, इसमें चौरानवे वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। अगला क्वेश्चन है भारत में टाइगर स्टेट के नाम से किस राज्य को जानते हैं? तो भारत में टाइगर स्टेट के नाम से अभी पढ़ चुके हैं हम लोग, मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में है। इसके बाद में आता है अगला है हमारा भारत में कौन सा national park olive ridley turtle के लिए प्रसिद्ध है?
ओलिव रिडले टर्टल के लिए प्रसिद्ध है। ये हमारा है भीतरकनिका नेशनल पार्क, ये कहाँ पे है? ये उड़ीसा में है। ये उड़ीसा में इसमें कछुए की चार प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। ओलिव रिडले कछुआ, ग्रीन सी कछुआ, हैक्सविल कछुआ एवं लेदरबैक कछुआ, ये चार प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं इसमें। अगला है अपना कश्मीरी महामृग के लिए प्रसिद्ध है। तो कश्मीरी महामृग के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? अभी पढ़ चुके हैं हम लोग, डाचीगाम नेशनल पार्क, ये कश्मीरी महामृग के लिए प्रसिद्ध है। अगला है निम्नलिखित में से नेशनल पार्क को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। तो ये पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है केवलादेव नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पे है? ये राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है। अगला है केवलादेव नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है। इसके बाद में आता है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क कौन सा है? तो विश्व का एक तैरता हुआ नेशनल पार्क कौन सा है? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कि मणिपुर में स्थित है। इसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन है, एक सींग वाला गैंडा के लिए कौन सा नेशनल पार्क प्रसिद्ध है? तो एक सींग वाला काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। अगला है लाख बहुसी पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो लाख बहुसी पक्षी विहार ये कन्नौज में स्थित है, सबसे बड़ा पक्षी विहार है। अगला क्वेश्चन है सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो सुरहाताल पक्षी विहार ये बलिया में स्थित है। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो ये प्रतापगढ़ में स्थित है। इसके बाद में अगला आता है नामदफा राष्ट्र रिजर्व, नामदफा बाघ रिजर्व ये किस राज्य में स्थित है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। ये सबसे ऊंचा है, ये सबसे ऊंचाई पर वो सब बाघ रिजर्व है, सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर। ये कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में है, सबसे ऊंचा बाघ रिजर्व है। इसके बाद में आता है विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित बाघ रिजर्व कौन सा है? तो अभी हम लोग पढ़ ही चुके हैं इसको, नामदफा बाघ रिजर्व। इसके बाद में अगला है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा बाघ रिजर्व कौन सा है? तो ये पेंच है, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके बाद में आता है बांदीपुर राष्ट्र बांदीपुर बाघ रिजर्व किस राज्य में? तो ये कर्नाटक में बांदीपुर बाघ रिजर्व। इसके बाद में आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा बाघ रिजर्व, तो अभी हम लोग पढ़ चुके हैं पेंच बाघ रिजर्व, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा बाघ रिजर्व है।
अगला है बांदीपुर बाघ रिजर्व किस राज्य में है? तो बांदीपुर बाघ रिजर्व ये अपना कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक राज्य में है। इसके बाद में आता है लास्ट क्वेश्चन है अपना, रणथंभौर बाघ रिजर्व किस राज्य में है? तो रणथंभौर ये राजस्थान में है। तो ये थी आज हमारी अपनी भारतीय वन्यजीव अभ्यारण्य, प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य एवं भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि हर वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।